समाज को जोड़ने की कोशिश हो और इसके लिए सकारात्मक पहल किया जाना भी चाहिए, और क्योंकि इन्हीं प्रयासों से हम अपनी भारतीय संस्कृति को एक मजबूत स्थान दे पाएंगे। रांची प्रवास पर स्वामी जी से खास बातचीत की हमारे संपादक ब्रजेश राय ने।
हमारे सामाजिक परिवेश को किस तरीके से सजाया जाए और हमारी दिनचर्या कैसे मुकम्मल हो, इन तमाम बातों को लेकर जब हम चर्चा करते हैं तो हम थोड़े से तनाव में जरूर आते हैं, चूंकि ये भौतिकवादी युग है और ऐसे युग में हमें कोई गुरु की तलाश होती है। और हमारे शास्त्र के अनुसार आर्यावर्त की इस पृष्ठभूमि पर कई ऐसे गुरु हैं जो समाज को एक दिशा और दशा देने का कार्य करते हैं। आज बड़े सौभाग्य का विषय है कि हमारे साथ डॉक्टर गुरुजी कुमारन स्वामी जी हैं। इनसे जानना चाहेंगे। गुरुजी, सबसे पहले तो रांची में आपका स्वागत है। आपसे ये जानना चाहूंगा कि आज जो समाज की परिस्थितियां हैं, लोग मानसिक तनाव में हैं, आखिर इसकी वजह क्या मानते हैं आप?
सबसे पहले तो मैं आपके समाचार 24 इंटू सेवन न्यूज़ चैनल का बहुत ही दिल से आभार प्रकट करता हूं कि ये मेरी वाणी को जन जन तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। और माध्यम जो होता है वो मूल से हमेशा शक्तिशाली होता है, तो मैं मानता हूं कि आप हमसे शक्तिशाली हैं, तो हमारी आवाज़ लोगों तक पहुंचा रहे हैं। क्या पूछा था सवाल आपने?
गुरुजी, मैं जानना चाहूंगा आपसे कि आप समाज को जो भी विसंगतियां हैं, जिस तरीके से सहिष्णुता और असहिष्णुता की परिभाषा नए तरीके से लोग परिभाषित करने की चेष्टा करते हैं, इन परिस्थितियों में आखिर मनुष्य किस दिशा की ओर बढ़े और कैसे बढ़े?
देखिए, मनुष्य का सबसे बड़ा जो धर्म होता है वो इंसानियत होता है। अगर हम इंसानियत ही एक धर्म अपना लें, अगर उसको ही हम फॉलो करें कि हमें मानव की सेवा करनी है, तो हमारे समझ से उससे बड़ा धर्म दुनिया में नहीं होता है। ये जो आज समाज को बांटने का जो कार्य किया जा रहा है वो हमारे विचार से अच्छी चीज़ नहीं है। इसलिए कि अगर समाज बटेगा तो समाज का विघटन होगा, और समाज का जब विघटन होगा और एक स्वस्थ समाज अगर हमें नहीं मिलेगा तो आने वाली पीढ़ियां हमारी खराब हो जाएंगी। तो हर इंसान को कोशिश करना चाहिए कि सिर्फ मानवता के लिए जिए और मानवता को ही धर्म बना ले।
बिल्कुल सही बात है, चूंकि कोई भी धर्म हो, मजहब हो, हमें ये शिक्षा देता है कि हमें इंसानियत को ही लेकर के चलना है। लेकिन समाज में विघटनकारी तत्व ऐसे होते हैं, उन पर आखिर नकेल कैसे कसा जाए?
देखिए, समाज में हमेशा जो है दो तरह के लोग होते हैं। कुछ लोग पॉजिटिव सोच रखते हैं जो समाज को एक सकारात्मक दिशा देते हैं, और कुछ लोग नकारात्मक सोच रखते हैं।
जो हमेशा डिस्ट्रक्टिव माइंड से ही, विध्वंसकारी जिनको आप कहते हैं, उनके दिमाग में वही चलता रहता है और हमें लगता है कि वो उनके एक रोजी रोटी का माध्यम भी होता है कि हम समाज को बांटें, लड़ाई कराएं, झगड़ा कराएं, तो उससे उनका लाभ होता है। तो ऐसी ताकतों से हमें बच के रहना, लोगों के बहकावे में नहीं आना चाहिए। इसलिए कि इंसान को भगवान ने बहुत अच्छी चीज़ विवेक दिया हुआ है, इसीलिए इंसान सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। तो इंसान को कोशिश ये करना चाहिए कि ऐसी ताकतों से बच के रहें और समाज को एकजुट करके लेके चलें, तो उससे हमारी पीढ़ियां आने वाली जो हैं वो काफ़ी प्रोग्रेस करेंगे।
गुरुजी, एक सवाल आपके जवाब से उभर कर सामने आ रहा है कि समाज को दिशा और दशा देना है, क्या लगता है कि आज की तारीख में जिस तरीके से भाग दौड़ की जिंदगी लोग जी रहे हैं, तो क्या मेडिटेशन जैसे योग, योग विद्या हमारी बहुत प्राचीन विधा है, तो इसी तरीके का कोई मेडिटेशन प्रोग्राम खास तौर पर युवाओं के लिए क्या केंद्र सरकार को या हमारी व्यवस्था को करना चाहिए?
देखिए, अभी समाज जैसा हम लोग भ्रमण करते हैं, देखते हैं कि अभी जो युवा हैं वो दिशाहीन हो गए हैं, उनको खुद नहीं दिशा समझ में आ रही है कि वो किधर जाएं। और मेडिटेशन या हमारा अध्यात्म ये एक सेंट्रलाइज करने का, एक जगह केंद्रित करने का बहुत बड़ा माध्यम होता है। जैसे प्राणायाम को आप ले लीजिए, बहुत इजी थेरेपी है कि आप एक नाक से सांस लेते हैं, दूसरे से निकालते हैं, बैठे बैठे आप कर सकते हैं, लेकिन उतनी देर आपके शरीर में एक पॉजिटिव एनर्जी भरती है जो कि समाज को एक सही दिशा में ले जाने का कार्य करेगी। जब हमारी सोच अच्छी होगी, सोच से ही समाज बदल सकता है। हमारी सोच नहीं बदलेगी तो समाज नहीं बदलेगा, और समाज बदलेगा तो हमारी आने वाली पीढ़ियां, जो ये विश्वगुरु विश्वगुरु की बातें हो रही है ना, बातों से कुछ नहीं होता है, हमारे सोचने के तरीके से ही बदलाव आ सकता है। तो वो एक सही दिशा में लोगों को ज्ञान देना चाहिए। लेकिन ज्ञान कोई संदूक में रखने वाली चीज़ नहीं होती है, जितना हम उसको बांटेंगे उतना ही उसका प्रचार प्रसार होगा।
स्वामी जी, क्या माना जाए कि आज के वर्तमान परिस्थितियां जो उत्पन्न हो रही हैं, इसके लिए कहीं ना कहीं से क्या हमारे राजनेता भी जिम्मेवार हैं?
देखिए, अभी ये थोड़ा सा पॉलिटिकल क्वेश्चन <laughs> है तो इससे हम लोग बचते हैं, तो इसका जवाब तो समाज के जो पॉलिटिशियन है हमारे, वो भी समाज के हिस्से हिस्सा हैं, तो उनको भी एक तरह से सोचना चाहिए सही दिशा में, अपने क्षणिक तुष्टिकरण के लिए ये बांटने की परंपरा से दूर हो जाना चाहिए, इकट्ठा करने की परंपरा में विश्वास करना चाहिए। इससे हमें कुछ लाभ नहीं होता है।
समाज को हम सही दिशा देंगे तो ही हमारा लाभ होगा। अगर गलत चीज़ें हम किसी को राय देंगे, पूरे जीवन भर हम भटकते रहते हैं लेकिन उस भगवान को खोज नहीं पाते हैं। मंदिर मस्जिद इधर उधर दौड़ते रहते हैं, मिलता कहीं कुछ नहीं है। तो हमें अपने अंदर की चेतना को जगाना चाहिए, उससे ही हमारा भी भला होगा और जब वो चेतना जागृत होगी तो समाज का भी भला होगा। तो इसी सिद्धांत को फॉलो करते हुए हमें एक स्वस्थ समाज का निर्माण करना चाहिए।
बिल्कुल बड़ी बात कही है डॉक्टर गुरुजी कुमारन स्वामी जी ने कि समाज को अगर आगे चलना है, विकसित होना है और हमें अपनी मूल संस्कृति को फिर से पुनर्स्थापित करना है तो एक सार्थक पहल करना चाहिए, सार गर्भित पहल करना चाहिए। हम भी आपसे अपील करेंगे, samacharplus आपसे अपील करती है कि आप अपनी दिनचर्या को हमेशा सकारात्मक तरीके से लेकर चलें। कैमरा पर्सन प्रशांत मित्रा के साथ ब्रजेश राय, samacharplus ranchi.
Samacharplus, खबर वही जो हमने कही।